बेटा यह जो है तुमारा कोश्चन है फ्रम ए राइफेल और मास फोर केजी ए भूलेट और मास 50 ग्राम इस फायर्ट विद एन इनिशियल वेलोसिटी ऑफ 35 मीटर पर सेकेंड कैल्कुलेट दा इनिशियल रिकॉयल वेलोसिटी ऑफ दा राइफेल तो यह वाला कौन सी है यह इनिशियल वेलोसिटी ऑफ 35 मीटर पर सेकेंड जो बूल रहें जब वह स्टार्ट किये हैं वह क्या 35 मीटर पर सेकेंड तो पहले जो भूलेट था वह वह इनिशियल वाट जो है तुम लोग को कॉन्फ्यूस कर देता पहले बूलेट यहां पर थी यहां से जो निगला है व मैं को यहां से फैस्टे था दाट वस्टी रो अन्ट वह जो है तो यहां पर यहां पर यहां इकल तो जी रो था उटो भी जीरो था एमहां कितना है म एमां डैस बूलेट का E1 अच्छा इसके M1 माल लेते हैं इसको M2 माल लेते हैं तो M1 M1 जो है 4 kg M2 M2 कितना 50 ग्राम तो 50 आपन 1000 kg 1 आपन 20 kg V1 फाइन करना और V2 जो भूलेट का जो भेलोज दिया 35 मीटर पर सेकेंड तो एकोडिंग टू कॉंजर्वेशन और मोमेंटम एकोडिंग टू कॉंजर्वेशन और मोमेंटम M1 U1 plus M2 U2 equals to M1 V1 plus M2 V2 M1 का बाल इसकितना 4 U1 का 0 M2 का 1 by 20 into 0 M V1 M14 into V1 plus M2 कितना 1 upon 20 into V2 कितना 30 502 यह दो पूराची रोगया 4 V1 plus 4 upon 7 to 4 V1 equals to 4 by 7 minus therefore V1 equals to negative of 4 by 7 into 4 minus 1 by 7 meter person is a negative sign come out love ever to give it a clear तो यह जो नेगेटिव साइन मलत हो क्या होता है बूलेट इधर जाता है उसको पॉजिटिव बोला तो गान क्या होगा पीछे आए ओके यह थीक है तो तो रिक्वाइल वेलोसिटी इसे पाउन्ट रिक्वाइल वेलोसिटी of the rifle is habitable habitable यह जोड़ना पड़ेगा ना दो दो पाटिकेल की बात है यह तो उसका होता है कि जो पहले का मोमेंटम जो मोमेंटम ता बात का मोमेंटम बड़ा बड़े जब तुम फॉर्मूला में पूट करोगे इंडिविज्वाइल जिस पूट करना पड़ेगा ना अग्युक्त अधि को जैसे कोई घाल था वह उसके कटकर बैठ जाती है तो कॉम्बाइन मास बन जाती है और कॉम्बाइन विलोसिटी हो जाती है ठीक है तो उसमें क्या होगा मास भी दोल देंगा ठीक है कि अच्छों कि क्या तुम्हारा यह वाला कुशन समझ में आ गया एक विज नमबर क्या था 126 फिर हम दूजरे कुशन होकी वाला कुशन बता रहे था